नवार मंद के बहुत सारे चमतकारी लाव हैं, जिनको बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। लेकन आज के इस वीडियो में आप जान पाएंगे नवार मंद के वो चमतकारी लाव जो लोग नहीं जानते हैं। यदि आप जीवन में आर्थिक वो पारलोकिक समस्याओं से परिशान है अथवा किसी भी तरह का साधना संबंधी मार्क दर्शन आध्यात में अथवा भौतिक मार्क दर्शन प्राप्ट करना चाहते है तो Call Me For आप से कॉल करें डाउनलोड करें Call Me For आप और सर्च करें विशनात अघोरी रहस्यों का सौधागर विचारों का समंदर आदेश जैर्श्र महकल नवान मंत का जाफ करने से व्यक्ति को बहुत सारे चमतकारी लाव होते हैं और ये वो चमतकारी लाव हैं जो प्रतेक व्यक्ति की जीवन को बदल देते हैं वैसे तो इसके बहुत सारे चमतकारी लाव हैं जिनका वर्डन करना इतना सहज नहीं है क्योंकि नवान मंत मा भगवती का बीज मंतर है जिसका जाब करने से मा आदी शक्ति की करपा प्राप्त होती है व्यक्ति को और मा के जितने भी स्वरूप हैं उन सभी की करपा प्राप्त होती है फिर चाहे वो दस महा विद्या स्वरूप हो या अन्य स्वरूप हो यदि व्यक्ति नित्य नवान मंत का जाब करता है तो नित्य नवान मंत का जाब करने से कोई भी नकारात्मक उर्जव व्यक्ति को परेसान नहीं कर सकती है जैसा कि अक्सर होता है कि कई सारे लोगों के साथ होता है कि वो कहीं पर ऐसी जगा पर जाते हैं जहाँ पर negative energy होती है या कोई ऐसी जगा जो haunted होती है जहाँ पर कई सारी paranormal activity होती है तो ऐसी जगा पर जाकि उस व्यक्ति को कोई भी समस्या नहीं होती है इसके साथ जो व्यक्ति ध्यान करते हैं यदि वो लोग नवानमंद का जाफ करते हैं तो उससे जो उनकी एक आग्रता है वो दस गुना अधिक बढ़ जाती है और उनका जो constant rate level है एक आग्रता की जो छमता है वो विक्सित होने लगती है एक और लाब है नवानमंद का यदि नवानमंद का जाफ व्यक्ति करता रहता है तो व्यक्ति को अभिष्ट सिध्धियां प्राप्त होने लगती है तो आज आपको ये जानना अवश्यक है कि अभिष्ट सिध्धियां क्या किस तरीके से प्राप्त होती है यदि आप नवानमंद का नित्यजाब करते रहते हैं से ये होता है कि जो सिद्धियां है वो आपको पती आकरस्त होने लगती हैं कई बार आपको स्वापन में कई सारे ऐसे शक्तियों की विशाय में पता लगने लगता है जिनकी विशाय में आपने नहीं सुना है या इसके साथ साथ कई बार आपको ऐसे सिद्ध महत्मा ऐसे या कई ऐसी शक्तियों से सम्मन्दित आपको साधनाय दे देते हैं जो आपको कभी मिलने वाली ही नहीं थी और जब आप वो साधनाय करते हैं तो आप एक चमतकार महसूस करते हैं और दोबारा वो साधू या सन्यासिया आपको जीवन में फिर नहीं मिलते हैं तो ये जो भी चीजें होती है ये नवानमंद के प्रभाव से होती है और अक्सर नवानमंद के प्रभाव से व्यक्ति के तरफ सिधियां खिचना प्रारंब हो जाती है शक्तियां आकरसित होना प्रारंब हो जाती है इसके साथ साथ जो लोग नवानमंद का जाफ करते रहते ह तो उनके अंदर एक और छमता विक्सित हो जाती है कि वो किसी भी व्यक्ति की नकारात्मक उर्जा को अपने अंदर सोख सकते हैं यानि अपने सरीर में समाहित कर सकते हैं और अपने सरीर के माध्यम से उसको मुक्त कर सकते हैं अर्थात यदि किसी व्यक्ति के उपर नकारात्मक शक्ति है और वो व्यक्ति के सिर के उपर हाथ रखकर साथ बार अगर उसको फूंक मारते हैं या जल में साथ बार मन पढ़के फूंक मारते हैं और जल उसको पिला देते हैं तो इससे वो व्यक्ति ठीक हो जाता है उस व्यक इसे जुरी हुई समस्या है या उपरी बाधा जिसे कहा जाता है तो ऐसी समस्या व्यक्ती ठीक करने में सक्षम हो जाता है नवाणमंद का जाब करने वाला व्यक्ती तो इस तरीके से बहुत सारे लाब है नवानमंद का जाब करने के और एक और इसमें जो सबसे बड़ा लाब है वो ये है कि यदि कोई व्यक्ति नित नवानमंद का जाब करता रहता है तो अगर कोई व्यक्ति उसके उपर तांत्रक अविचार करता है तो वो तांतरक अविचार जो भी व्यक्ति करता है तो वो तांतरक अविचार का असर उस व्यक्ति के उपर नहीं हो पाता है लेकिन एक और बात है कई सारे तांत्रक अविचार ऐसे होते हैं जिनमें की कुछ ऐसे दुर्ष्ट तांत्रक होते हैं जो दुर्ष्ट तांत्रक शम्शान काली की अराधना करते हैं और मा के शम्शान काली सुरूप के माध्यम से तांत्रक अविचार करते हैं तब ऐसे इस्थिती में तांत्रक अविचार जो हुआ है वो माकाली के माध्यम से हुआ है तो ऐसे अविचार को कैसे निस्फल किया जा सकता है ये एक सबसे बड़ी सोचने वाली बात है परन्तु जब कोई व्यक्ति नवानमंद का नितिजाब करता रहता है तो जो भी वो त समसानकाली माके माध्यम से नकारात्मक प्रियोग किया है चुकि समसानकाली की उसने अराधना की है तो कई बार सकतिया वचन बद्ध होकर भी कार करती है वो करना नहीं चाहती है लेकिन वो अपने जो भक्त है ये जिसने भी साधना की है तो उनके वचन बद्ध होकर कार त करती हैं लेकिन वो उनसे प्रसन्य नहीं होती है तो इससे यह होता है कि यदि किसी व्यक्ति ने नवानमंत का अनुष्ठान किया है या नित्य नवानमंत जाप करता है तो ऐसा अगर कोई तांत्रक अविचार उसके उपर प्रियोग किया जाता है तो तांत्रक अविचार का आसर 90 प्रतिसत नस्ट हो जाता है सर्फ उसके उपर 10 प्रतिसत तांत्रक अविचार का ही प्रभाव होता है लेकि यह प्रभाव भी 7 दिन के अंदर पून तरीके से हट जाता है उसके उपर से नवानमंद का नित्यजाब करते रहने से क्योंकि जो भी तांतर का विचार हुआ है वो मा भगवती के उर्जा में समाहत हो जाता है जिससे व्यक्ति सोरक्षित रहता है तो ऐसे बहुत सारे जमतकारी प्रभाव हैं जो कि नवानमंद का जाब करने मात से व्यक्ति को उसके जीवन में प्राप्त होते हैं और बहुत कुछ बदलता है प्रतेक मनुष्य के जीवन में तो नवानमंद का नित्य व्यक्ति को जाब करना चाहिए या जो लोग करते हैं नवानमंद का जाब जो भी महलाएं हैं या पुरुस हैं तो आज इस वीडियो में बो लोग ये जान पाएंगे कि इसके कितने सारे चमतकारी प्रभाव हैं कि या 11 माला या फिर 21 माला नित्य जाब करते रहिए और जबी भी संभाव हो साथ दिन में एक महिने में तो आप एक बार हवन जरूर करें एक माला का या 11 माला का बिलकु सहज तरीके से घी में हवन सामगरी मिला के भी आप कर सकते हैं या फिर घी में गूगल मिला के आप कर स तो इस तरीके से आप अपने जीवन को बदल सकते हैं ये नवार मंद के जो चमतकारी प्रभाव हैं इनका लाव ले सकते हैं और बहुत सारे प्रियोग हैं इस तरीके के और यदि आप और भी ऐसे प्रियोग जानना चाहेंगे कि और क्या क्या लाव होते हैं क्योंकि बहुत स साय में लोगों ने अब तक नहीं बताया है, तो ऐसे कुछ हिलाप जो और लोगों नहीं बताये हैं, तो वो भी हम आपको आगे चल के बताएंगे, और नवान मन्त का हम आपको उच्चारण बता चुके हैं कैसारे वीडियो में, एक बार फिर से हम आपको बताएंगे को नावान मंत का जो चारण है एक बार आप सुनिए ध्यान से इसी तरीके से आपको ये जाब करना है इस तरीके से आप जाप करिए निश्चा ही यह सारे लाब आपके जीवन में घटेत होंगे और आपको यह सारे लाब प्राप्त होंगे आदेश जर्श्रमा कल